केश में और तिन केशन को भस्म बताओ अटेशु कैशो खेल और तुम अब बता रहे हो कि जटा रखो इसमें धूल लगाओ, धूल लगाने सही जटा बनती है ना जिन केशो में स्यामसुंदर कटोरा भर भर करके तेल फूले लगाए उस केश को में तुम भस्म लगाने के लिए कह रहे हों, राख लगाने के लिए कह रहे हों, तो टेशु का ऐसो खेल, यह तो बच्चों के खेल जैसा है, बच्चे कभी कभी टेशु का खेल खेलते हैं, घ भर बनाते हैं बालू का कुछ और इसके बार लातालूती करके खतर करते हैं। खेले होंगे सभी लगतरा है खेल, भर से बालू से घर बनाते हैं और लास्ट में स्वयम ही नश्ट कर देते हैं। घर जाने से पर लातालूती चब लात सही मारते हैं। इसको टेशु का खेल पहते हैं, इसको टेशु का खेल समझे हो, जिन केशों का हमने इतना सरिंगार किया, तेल डाला, फुलेल डाला, स्यामसुंदर समारे, और इसको तुम भास्म लगाने के लिए बोलते हो, तुम अबलाओं के विश्म में इतने अग्य हो, कहीं स्त्रियां जोग करती हैं, जागर के मथुरा में सिखाओ पूर्सों को, जिन केशन कबरी गही सुंदर अपने हाथ बनाई, जिन केशों में चोटी गुथे, स्यामसुंदर, कंगी करके, और स्वयम ही कबरी बनाई, कबरी मने चोटी, तिन को जटा धरन को उधो कैसे कै कही आई, जिन केशों को श्रीकृष्न ने समारा, बेडी गुथा, और उन केशों को जटा बनाने के लिए कह रहा है हूँ, कैसे कहे तुभाले बुद्धी में बात कैसे आई, तिन को जटा धरन को कैसे कही कही आई, कैसे तुमारे मुंबसे बात निकली, चिखाने चले हो बहुत, उपकार करने चले हो और जिन श्रवनन ताटंक खुसी और करन फूल खुटिलाव जिन कानों में हमने करन फूल पहना करन भूसान इसमें खुटिलाव का क्या आथ है कोई गहना है जिन केशन, जिन श्रवनन ताटंक खुसी और करन फूल खुटिलाव जिन कानों में हमने कुंडल धारन किया, करन फूल धारन किया खुटिलाव खुटिलाव का आथ हता है जो कानों में कानों पर उपर से नीचे तक इस्तरियां गहना पहनते हैं खुटिलाव करते हैं, और कुंडल जो लटकता है कान में, तो हमने जीन कानों में कुंडल धारण किया, कुंडल धारण किया, खुटिलाव धारण किया, कानों पर सोने का गहना, तीन स्रमन में कस्मीरी मुद्रा लटकल, चीर जला दो, और तुम उन कानों में कस्मीरी मुद्रा धारण करने के लिए कह रहे हैं, कस्मीरी मुद्रा कारत है, कोई-कोई जोगी होते हैं, कनफटा जोगी, बहुत बड़ा-बड़ा रिंग धारण करते हैं, कस्मीरी मुद्रा क पर टुभ गोगा को करत कमभल बशने हां तो यहान सकते हियों मौनदेकर क्षेदीदा के और parole में मैं थो हुआ। जलाव। जलाव में जूलता रहे। कभी-कभी कोई-कोई कमबल लेते हैं और कमबल कोही सिला करके बास कमबल लटकता रहते हैं। और यहां तक बाह होती है। कमबल ही धोयर चलते हैं। बड़ा असानी का काम है साध्मों के लिए। क्योर कंबल के दोनों तरफ सी लेते हैं और दस कपड़ा कुर्था हो गया जितना बे धंगा कपड़ा पहनना होता है कुछ लोग कुछ लोग पहनते हैं जोक जलाव तो तुम बस्त्र बता रहे हैं कैसे बस्त्र पहनने हम अपने सिर पर सुभागे का तिलक की करती रहते थी hall चक काजर और आङकों में काजर लगाती है नख में नक sport लगाते थी नत्फोली लगाती थी नक बहसर जो नख की पस लिटका रहता है और नत्फोली मतलब नख में जो फूल लगाboom यह लगाई हैं, ते सब तजी हमरे मिलन को उज्वल भस्मी खुली, और यह सब छोड़ करके अब तुम उज्वल भस्मी लगाने को कह रहे हैं। कंठ सुमाल हारमन मुक्ता हीरा रसन अपार, ताहिं कंठ बांधिवे के हित स्रिंगी जोग सिंगार। हमने अब तक क्योल माला धारन की है और मनियों की माला लगाई है, मुक्ता धारन किया है, हीरा का चेल पहना है। सिकरी, और ऐसे कंठ में तुम स्रिंगी धारन करनी को कह रहे हूं, श्रिंगी मतलो सिंगा रसन बना हुआ, कुछोग का सिंगार करने को रहे है। जिन कंठों में हमने व्हा क्या- क्या धारन किया है। हम नि कंठे हम हाड़े whilst धारन कि कह रहे हैं। सिंग है, हाड ही है न, तेगाए कहोते है भाइसका, जीमुख मीत सुभाखत गावत, करत परसपर हास, तामुख मौन गहे किम जीवे घूटे उरद स्वास, जिन मुखों से, जिस मुख से, हम अपने प्रियतन के साथ, बात करती थी, गाती थी, परसपर हसी करती थी, और उस मुख को कह रहे हों कि मौन हो जाओ, बिना बोले कैसे जीएंगी, तामुख मौन गहे किम जीवे, भूटे उलद स्वास, और सांस को और दिर्ग करके घूटने के लिए कह रहे हों, प्राणयाम करने के लिए कह रहे हों, हमनों को देख करके तुमको बात करनी चाहिए, क्या इनकी बिधी है, किस तरह से, किसन से प्रेम करती हो, तुम हमनम को जोग मत सिखा, उर्ध श्वास करके, प्रणयम में ही होता है ना, सांस खीच करके और रोको, विदे घूट है, घूट लो, यह सरह हमसे नहीं हो सकता है, कंचु की छीन, उबटी घसी चंदन, सारी, सारस चंद, अब कंथा, एकयाती, गूदर, क्यो पहिराय मति मन, हम बहुत सुक्ष में फाइन कंचु की पहनी है अब तक, छीन कंचु की, पतले कपड़े की कंचु की पहनी है, और उबटी घसी चंदन, अब तक, जिस पर कमल का फूल बनाया गया था, और चंदरमा का चित्र बनाया गया था, ऐसी शाड़ी पहनी है, और तुम्हारे कहने से अभं कंथा, गुदर, और उठेंगी पहनेंगे, अब कंथाई कई अपनी गुदर क्यों पहरे मत मन, गुदरी, गुदरी तो छोटी होते, गुदर बड़ा होता है, कई पुराने कपड़ों का चिधड़ा लगा करके बनाया जाता है, जेक गुदरी कहते हैं, कुछ नया कपड़ा तो एक विता भी नहीं हो, जितना पुराना कपड़ा, इसको बहुत मोटा, बहुत लंबा, जेको गुदर कहते है, गुदरी होती है, और गुदर होता है, गुदरी तो देखे ही हैं, गुदर को बहुत कम देखे हूं, गुदर एक बाबा पहंगते थे बिंदागा में, एक बार गुदर को निकाल करके वो ट्रेन में रखे थे एक जगह, तो टीटी पूछा, इतना भारी क्या चीज़ा आपको इसका दाम देना पड़ेगा, भारी बाबा उन्टी निकाल करके पहाण लिये, कहे कि हमारे पुषाख है, तो माल लो कोई वजन में एक सौ से ज़्यादा हो, तो उसका ज़्यादा भढ़ा लोगे, यो तो हमारे पुषाख है, अब क्या भढ़ा लोगे, वो तो चकित हो गया, तीटी देखते हो कि इंगा पहन ज़्यादा नाव है, गुदर था वो, घर-घर में गुदरी तो होती है, लेवा जिसको कहते है, गुदरी रहीं है, तो हमें क्यों पहने, हम बहुत सुक्ष में कपड़े की, फायन कपड़े की चोली पहनी है, चंदन लगाई है, हमेरे सारी पर हमीशा कमाल और चंदर्मा क सब लोग प्रणाम करती हैं, यहां से उठो और जाओ भागो उठो उठो सबय पाला गए, देखो ज्ञान तुम्हारो, तुम्हारा ज्ञान देख डिया बस तुम पर भरोशा नहीं है, किसी पर भरोशा नहीं है, किवल भरोशा स्याम सुंदर पर है सूरदास मुख बहुरी देखी हैं, जीजो कान हमारो, हम फिर देखेंगे स्याम सुंदर का मुख, हमारे स्याम सुंदर जीवित रहें, सुख से रहें, कभी तो कभी भेट होगी ना, लेकिन बीच में सम्झावता कराने मात आओ, इस परकार की बात को हो करते हैं सूरदास मुख बहुरी देखी हैं, जीजो कान हमारो, हमारे क्रिष्न जीवित रहें, सुख से रहें, वही हमारे दुख को समझेंगे, तुम लोग ये पागाला करके कहते हैं, ध्यान करो, समाधिन करो, ये हम नहीं कराएंगे, प्रणायम करती हैं, बस दल्रुवत है आप को जाईए, बहुत उपकार कर लिए, ये सब चीज धारण करने से थोड़े भगवार मिलते हैं, अब गुदरी बढ़ करके घुमे और एक माला जौप नहीं कीजिए, तो इसके बढ़ने से क्या है, कमंडल बहुत भारी ले लिजिए, और कमंडल भारी ले करके और उठिये आठ बजे, इसे तो लोटा ले करके साज जाने वाले पानी पिनल आच्छा है कि मंगडार्ती में आजाते हैं, है ना, भारी तिल सूल उठा करके चलना, क्या-क्या, बहुत भारी तिल अक, चवडा-चवडा, इसे थोड़े भगवार में प्रेम होता है, गुपिया प्रका अंतर से भक्ति विरुद्ध योग पर अक्षेप कर रही है, और वास्ता में गुपिया क्या कर रही है, सूर्दार्जी सर कर रही है, सूर्दार्जी महा भागवत, कृष्न प्रेमी थे, तो ये इस तरह से भक्ति से विरुद्ध बात्रों को खंडित कर रही है, और सब गुपिया कहती हैं बस बस तुम्हारी बुद्धी का पता लग गया, तब प्रणाम करती हैं सब लोग, अब यहां से जाओ, अब हमारे प्रियतम स्याम सुन्दर से ही जो होगा सोगा बस वो जीवित रहें, वो सुक्से रहें, बस यही प्रात्ना है विधाता से, तुम त तुम त हमारे कर दियो उपकार, हारे किस्टन, जाशे जाओ, तुम तुम हमारे कर दियो उपकार, हरे किस्टन जाशे जाहना